दोस्तो आज हम वास्तो शास्तर में बात करेंगे ऐसी पांच चीजों कि जो कभी भी आपके बेडरूम में नहीं होनी चाहिए सबसे पहली चीज आती है दोस्तो इसमें बेड को फेस करता हुआ मिरर दोस्तो बहुत सारे घरों में मैंने देखा है कि जगा की कमी की वज़ए से लोग बेड के साइड में ही अपना मिरर लगा लेते हैं और वो बेड को face कर रहा होता है मिरर ये वास्तु के हिसाब से एक काफी major defect होता है दोस्तों ये आपकी sleep को disturb करता है और अगर ये मिरर सालो साल लगा रहे दो तीन साल लगा रहे तो ये health को भी effect कर सकता है दोस्तों दूसरी चीज़ आती है दोस्तों God के आइडल आप किसी भी भगवान को मानते हैं दोस्तों कभी भी आपके bedroom में कोई भी God का आइडल नहीं होना चाहिए ये वास्तु के हिसाब से काफी negative होता है दोस्तों अगर आपने भी कहीं पे भी अपने bedroom में कोई God का आइडल रख रखा आपके bedroom में कभी भी कोई wild animal के statue बहुत बारत रख लेते हैं लोगों को शौक होता है रखने का statues नहीं रखने हैं आपको कोई pictures नहीं लगानी है या कोई भी ऐसी scenery नहीं लगानी जिसमें कोई wild animal हो दोस्तों ये anger issues को बढ़ा सकता है आपके घर में next चीज आती है दोस्तों कभी भी आपके bedroom में आपको कोई live plant नहीं रखना है ये वासु के हिसाब से एक defect होता है दोस्तों अगर आप अपने bedroom में कोई भी live plant रखते हैं दोस्तों चाहे indoor plant है चाहे outdoor आपको कभी भी कोई live plant अपने bedroom में नहीं रखना दोस्तों लास्ट और most important चीज आती है दोस्तों आपको अपने bed में अगर box वाला bed है आपका उसमें कभी भी कोई liquid या metal नहीं रखना अगर आप ऐसा करते हैं अगर आपके भी ale सभशी बेट में कोई liquid कोई पर्फ्यूम की बॉटल या ऑ कोई कोई किसी भी तरीके का liquid bottle है या कोई bu metו हैं आपके बैड में कोई showpiece आपको मिला था गिक में आपने वो रख रखा है अपने या किसी भी तरीके को मेटल या liquid bottle है दोस्तों यह एक तरीके का stress क्रेयेट आपके बेड में कभी भी कोई लिक्विड बॉटल नहीं होनी चाहिए ना ही आपके बेड में कभी कोई मेटल का शोपीस या मेटल का कोई भी चीज आइटम होना चाहिए धन्यवाद दोस्तों वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब परना ना बोलें